नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक शुक्ला हूं और आप मेरे चैनल Sports India Live पर हैं। इससे पहले कि हम अपना वीडियो शुरू करें, मैं आप सभी से अनुरोध करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। अब चलिए शुरू करते हैं।
भारत कोविड 19 से जुड़ी चिंताओं और देश के यात्रियों के प्रति ब्रिटेन के भेदभावपूर्ण क्वारंटाइन नियमों के कारण 2022 बर्मिंघम में होने वाले Commonwealth Games की हॉकी प्रतियोगिता से मंगलवार को हट गया। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष ज्ञानेंद्रो निंगोबम ने महासंघ के फैसले से भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष नरिंदर बत्रा को अवगत करा दिया है। भारत के प्रति ब्रिटेन के दोहरे रवैये को भी इस निर्णय के पीछे अहम माना जा रहा है। ब्रिटेन ने एक दिन पहले भारत में अगले साल होने वाले जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप से हटने का फैसला किया था। भारत का फैसला इसका जवाब माना जा रहा है। हॉकी इंडिया ने कहा है कि बर्मिंघम राष्ट्रमंडल खेलों 28 जुलाई से 8 अगस्त और हांगझू एशियाई खेलों 10 से 25 सितंबर के बीच सिर्फ 32 दिन का अंतर है और वे अपने खिलाड़ियों को ब्रिटेन भेजकर जोखिम नहीं उठाना चाहता, जो कोरोना वायरस महामारी से सबसे अधिक प्रभावित देशों में शामिल रहा है, निंगोबम ने लिखा। अशर या ई खेल 2024 पेरिस ओलंपिक खेलों के लिए महाद्वीपीय क्वालिफिकेशन प्रतियोगिता है और एशियाई खेलों की प्राथमिकता को ध्यान में रखते हुए हॉकी इंडिया Commonwealth Games के दौरान भारतीय टीमों के किसी खिलाड़ी के कोविड 19 संक्रमित होने का जोखिम नहीं ले सकता। ब्रिटेन ने हाल में भारत के कोविड 19 टीकाकरण प्रमाण पत्रों को मान्यता देने से इनकार कर दिया था। देश से आने वाले यात्रियों के पूर्ण टीकाकरण के बावजूद उनके लिए 10 दिन का कड़ा क्वारंटाइन अनिवार्य किया है। इंग्लैंड के कोविड 19 से जुड़ी चिंताओं और भारत सरकार के ब्रिटेन के सभी नागरिकों के लिए 10 दिन का क्वारंटाइन अनिवार्य करने का हवाला देकर भुवनेश्वर में अगले महीने होने वाले एफआईएच पुरुष जूनियर वर्ल्ड कप से हटने के एक दिन बाद हॉकी इंडिया ने यह कदम उठाया है। ब्रिटेन की पाबंदियों के बाद भारत ने भी देश में आने वाले ब्रिटेन के नागरिकों पर उसी तरह के प्रतिबंध लगा दिए थे। भारत के नए नियमों के तहत ब्रिटेन से यहां आने वाले उसके सभी नागरिकों के टीकाकरण की स्थिति चाहे कुछ भी हो, उन्हें यात्रा के बहत्तर घंटे के भीतर आरटी पीसीआर परीक्षण का नतीजा दिखाना होगा। भारत पहुंचने पर हवाई अड्डे में और फिर आठवें दिन उनके दो और आरटी पीसीआर परीक्षण होंगे।